तो तो रोख दिया, परन्तु वज्र की नोक अभी भी प्रहार करने में सक्षम है धर्मराज तुम समझ रहे हो ना पार यह क्या कर रहा है तुम्हारी मूर्खता का लाब उठा रहा है दुर्योधन अर्जुन वज्रव्यू को त्याग आगे बढ़ रहा है हमने उनके वज्र व्यू को तो निश्क्रिय कर दिया है दुर्योधन परन्तु अर्जुन ये जानता है कि तुम्हारे रत पर लगी पता का यदि उसके हाथ लगी तो यह युद्ध समाप्त हो जाएगा इसलिए उसका लक्ष केवल तुम हो अर्जुन को रोकने का उपाए सोचिए इसका उपाए है मेरे पास आर वो देखो ढंगा पुत्र तुम्हारी और तुम्हे रोकने आ रहे हैं उनसे द्वंद करके हमारा समय व्यर्थ होगा और सुर्यास्ट्र होने में बस कुछ ही समय मेशेश है पार ढंगा पुत्र का तुम्हारे मार्ग से हटना आवश्यक है कंकेद भेजो पार कि कोई और इन्हें रोकने आ सके शीखता करो पर उन्तु पितामा से ज्वन्त करेगा को जब योध्धा समक्ष प्रस्तुत होगा तब आपको ग्यात हो जाएगा धर्मराज यह अरजुन नहीं तो कौन है अभी मन्यू अभी मन्यू अभी मन्यू कि अर्णी पाथ प्रपितामा, कल्यान हो, पुत्रूझ किन्थ तूह अपने ही प्रपितामा का मार्ग रुखना उच्छ थे उच्छoter मैं तो केवल अपने धर्म का पालन कर रहा हो, प्रपितामा भही कर रहा हो तो मेरे पिता ने अपने पिता मैंसे सीख्ए और जो मुझे सिखाएं पुचित कहा पुत्र यह युद्ध ही ऐसा है यह भूमी ही ऐसी है यहां द्वन्व के पालन हे तू अपनों के साथ ही द्वन्व करना पड़ रहा है मुझे तुम पर गर्व है कि तुम परम निश्ठा और साहस से अपने कर्तव्य का पालन कर रहे हो किन्तु यह मेरा दुर्भाग्य है कि तुम मेरे साथ नहीं मेरे विरुद्ध हो और इसी कारण आपके प्रहार को रोकना मेरा कर्तव्य बन जाता है प्रपिता मा पुत्री उत्तर मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि जब तक रन भूमी में ये गंगा पुत्र खड़ा रहेगा तब तक तुम्हारा स्वभाग्य और तुम्हारा स्वाग दोनों पर कुई आच नहीं आए स्नेह और प्रेम के अतिरिक्त तुम्हें देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं और इसके चलते मैंने तुम्हारी अरधांगनी उत्तरा को वचन दिया था कि जब तक मैं युद्ध भूमी में हूँ तुम्हारे प्राण को संकट में नहीं आने दूँगा ये क्या गह रहे है पितामा ये युद्ध है और ये हमारा शत्रू इसकी रक्षा नहीं करनाई है आपको इसका वद्ध करना है मुझे भली भाती स्मर्ण है इदुर्योधन कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं तुम्हारी ओर से युद्ध करना मेरा कर्टव है, परन्तु किसका वद्ध करना है और किसका नहीं, यह मेरा निजी अधिकार है पितामा, यदि आप इसी प्रकार पंड़ों के मोह और बचनों से बंदे रहेंगे, तो हम ये युद्ध भार जाएंगे, पितामा और यदि ऐसा हुआ, तो उसके दोशी केवल आप, और आपके ये बचन होंगे मेरे सामने से चले जाओ पुत्र तमा किजे पितामा, इस प्रकार मेरे प्रती आपका प्रेम भाव, आपको मुझ को राक्रमन करने से रोक रहा है उसी प्रकार, मेरे परिवार के प्रती, ये मेरा कर्तव्य है कि मैं आपको आगे बढ़ने ना दू मैं तुमको एक शती नहीं पहुचा सकता पुत्र, परन्तु इसका आर्थ ये नहीं कि मैं आगे नहीं बढ़ सकता सर्थी साध हू पुत्र, किन्तु अगली बार अचूखना प्रापिता मा, या तो द्वन्द कीजिए, या समर्पन कीजिए पस्करो पत्र गुरुदे, युद्से पूर्वेक शिष्य के लिए उसके गुरु का आशिरवाद लेना अनिवार्या है मेरा अशिरवाद, कदेव तुमारे साथ है अर्जिव कभी अनुमान नहीं लगाया था गुरुदेव जिससे युद्ध कला और धनुर विद्या सेखी एक दिन उसी के विरुद्धिस का उप्योग करना पड़ेगा तुम केवल अपने कर्तव्य का पालन को रो, अर्जू युद्ध शाला नहीं, यह समस्त, युद्ध भूमी है और यहां का हर एक विपक्षी, केवल और केवल, तुम्हारा शत्रु है, अर्जून सालतान अर्चन अर्चन के मार्ग में आ रहे हैं, वर्चन के आगे बढ़ने के लिए, अर्चन के मार्ग की बादा हजानी होगी जाओ, जाके अर्चन की साहिता करो सार्थी, रात आगे लो युवराज दुर्योधन यदि युद्ध के सारे निर्णे तुम्हें ही लेने है तो मुझे सेनापती बनाने के क्या वशित्तो थी ऐसा में इसले कर रहा हूँ पिता, हाँ कि कि आप आप पौर्वों के प्रती अपना कर्तव बेनिभा नहीं पा रहे हैं आप यहां मौन रहने के लिए नहीं कोरव सेना का नेत्रत्रों करने के लिए आये हैं क्या मा, पांडव सेना हम पर हावी हो रही है और पांडव सेना पर आक्रमन करने के लिए आप हमें रननिति क्यों नहीं बता रहे हैं। बताएए। समरण है ना पिता माँ आपको। यदी दुर्योधन के रग की पता का अर्दुन के हाथ मिला कई। तो हम ये युद्ध हार जाएंगे महामहीम। हार जाएंगे कुछ की जिये। युवराज को मैंने ऐसे व्यर्थ वचन लेने के लिए कदापी नहीं कहा था। अब युवराज दुर्योधन को इसका परिणाम स्वयम धुकतना होगा। और रही बात मेरे आदेश की तो अभी आकरमन में समय शेष है। ये कैसी बाते कर रहे हैं आप। इसलिए मैने आप से कहा था। क्या मैं पिता मां से आदेख। मैं तर्काल किया वशकता है। आप देखिए। देखिए क्या स्थिफिए होगा है हमारी। देखिये, देखिये, कैसे मौन खड़े हैं, ऐसे चलता रहा है, यह तो हम शीगरी हैं, कर जाएंगे, मेरे पिताश्री के पास जाकर फुना यो तकलासी को भेम, इस मनन हो रहा है, कि पतिशोद की आग में तुम यो तकलाब बूल रहा हूँ, यदि तुम बेले हाथो, जीवित पजगा शोद थाबा, तुम मैं वर्शेसा करूंगा, तुम आगे बढ़ने का समय आगया है पार्थ, प्रोनाचार के साथ युद्ध करके हमारा समय वियर्थ हो रहा है, हमें अपने वज्जर को उचित स्थान पर पहुचाना आती आवश्यक है पार्थ, कैसी आगया माथव, चलिए, आगे बढ़िए, कि में आगया बढ़िए, लगे बागया, प्रोनाचार के साथ युद्ध करके करें लुद्ध करें आगया प्रोनाचार के समय आगया, शत्रो का वज़र आगे बढ़ा है। यदि हमने कुछ नहीं किया तो हमारे लिए समस्य उत्पन हो सकती है। कुछ करो मेरे होने वाले समराण। काश भी मेरा मित्र मेरे साथ होता। मुझे तुमारी अवशक्ता है मित्र। अवशक्ता है तुमारी।